सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम आशीष, आप देख रहे हैं DEMONEX वाईटी। तो आजकल किसी भी एक बढ़िया टीडीएम प्लेयर को उठा के देख लो, जो सबसे टॉप की चीज उसके अंदर मिलेगी, जिसको यूज करके वो ऑल ओवर एक बढ़िया टीडीएम प्लेयर कहलाता है, वो होती है उसकी पीक्स। ये कहने में कोई दो राय नहीं है। और अगर आज के टाइम में अगर आपको भी एक धांसू टीडीएम प्लेयर बनना है तो आपको पीक्स के साथ साथ ओपोनेंट की पीक्स को काउंटर कैसे करना है वो आना चाहिए। तो आज के वीडियो में आपके साथ ये शेयर नहीं करूंगा कि पीक्स को इंप्रूव कैसे करना है। आज के वाले वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि ओपोनेंट की पीक्स को कैसे काउंटर करना है, और मेरे सामने जब कोई पिक्सल पीक वाला प्लेयर आता है तो मैं क्या स्ट्रेटजीज अप्लाई करता हूं, क्या माइंड गेम्स अप्लाई करता हूं। तो ये सब मसाला आपको आज के लिए इस वीडियो में मिलने वाला है। और एक जो इंटरनेशनल वाला सीन शॉट है जो मैंने पीछे की वीडियो में आपसे आज चर्चा की थी, उसकी भी एक इंपॉर्टेंट अपडेट मैं आपको देने वाला हूँ। हाँ, ज्यादा लंबी वीडियो नहीं करूंगा, या वॉच टाइम के चक्कर में ज्यादा लंबी वीडियो हो भी सकती है।
Whatever.
और ये फालतू मीम पेल के मैं कूल बन ही गया हूँ। तो मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि मैं फालतू हाइप नहीं बना रहा कि गाइस ये ड्रिल करो, गाइस इलेक्शन टाइम बढ़ाओ, गाइस फलाना ढींगड़ा। मैं जस्ट आपके साथ वो शेयर करूंगा जो मैं अप्लाई करता हूँ। तो देखो, फर्स्ट चीज़ जो मैं करने का ट्राई करता हूँ, जब मेरे को एक दो किल में ही पता चल जाता है कि सामने वाला प्लेयर जो है वो पीक वाला प्लेयर है, तो मैं केवल एक ही चीज करता हूँ, अगर वो मिड रेंज में है, गौर से सुनना बात को, अगर वो मिड रेंज में है तो मैं जस्ट उसके पीक्स के एंगल को अवॉइड करता हूँ। कोई ज्यादा लंबा चौड़ा सीन शॉट है ही नहीं। अब इस चीज का देखो मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है, एग्जांपल। अब एक बार मान लेते हैं ये अपना अपोनेंट खड़ा है और ये इसका पीक्स का एंगल है। अब मैं अगर इसके एंगल में फाइट करूंगा तो मेरे हारने के चांसेस जो है फाइट को वो ज्यादा होंगे। अब आप एग्जाम्पल के लिए ये क्लिप देखो, मैं अपना सारा जोर लगा देता हूं, लेकिन फिर भी मैं ओपोनेंट के पीक के एंगल में होने के कारण एक जीतती हुई फाइट भी हार जाता हूं। और दूसरी तरफ अपन बढ़ते हैं अपने अगले एग्जाम्पल पे। अब अगर मैं इस मोमेंट पे ओपोनेंट के पीक के एंगल में जाऊं तो ये डिसीजन है मेरे को ठिलवाने के लिए काफी है। तो मैं जस्ट सिंपली मेरा एंगल चेंज करता हूं और ना कोई लंबा चौड़ा सीन शॉट, मैं इजीली जाके ओपोनेंट को पेल देता हूं। अब भाई ये अपने मन में ही होता है कि अरे यार ये तो पीक दे रहा है, डेंजर पीक दे रहा है। अरे भाई नॉर्मल एंगल चेंज करो और उसको पीक में आओ ही मत, क्लियर बात खत्म। अब कई कई बार ऐसी सिचुएशन बन जाती है कि अपन को पीक के एंगल में आना ही पड़ता है ओपोनेंट के, या दूसरे शब्दों में बोले तो अगर ओपोनेंट क्लोज में पीक करे तो उसको काउंटर कैसे करें। तो भाई देखो मैं ज्यादा ज्ञान पेलूंगा नहीं, केवल एक ही मूव है जो मेरे को हर बार पिक्सल पीक से बचाता है, वो है वन साइड। लेकिन मैं इस मूव का यूज केवल एक ही कंडीशन में करता हूं और आपको भी प्रेफर करता हूं कि आप भी केवल उसी टाइम जब इस मूव का यूज करें जब ओपोनेंट आपके क्लोज में हो। अब एज ए एग्जांपल आप जरा इस क्लिप पे गौर फरमाइए।
अब अगर इस मोमेंट पे मैं कुछ भी यूज करूं, जिगल जागल क्राउच, तो मेरा फाइट को हारना तय है। लेकिन एक अपना बेस्ट रामबाण उपाय है वन साइड है, जो मेरे को most of the time fight को जितवा के ही देती है। लेकिन शर्त एक ही है कि ओपोनेंट क्लोज में होना चाहिए और आप थोड़ा अनएक्सपेक्टेड मूव के साथ वन साइड पे लोगे तो मतलब आपके ही चांस है ज्यादा जीतने के, और बात बाकी आपके एम पे डिपेंड करता है थोड़ा। अब असली मेन इंपॉर्टेंट चीज तो इतनी थी, और बात बाकी मैं फालतू की ट्रेनिंग ग्राउंड की ड्रिल्स बता बता के मैं थुलथुले बड़वे बच्चों को इंप्रेस करना नहीं चाहता। YouTube India I influence audience positive, please don't demonetize video, मैं बर्बाद हो जाऊंगा, मेरे को ईयरफोन लेना है।
यार। कभी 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 बहुत मन करता है यार दिल की बात निकालने को,
लेकिन यूट्यूब ने आजकल इतनी पाबंदियां लगा रखी है यार, क्या बताऊं। अब मैं आपको थोड़ा सा इंटरनेशनल वाला सीन शॉट बताता हूँ। भाई मैंने जितना हाथ पैर मारना था, मतलब जितना कुछ कर सकता था ना मैं इंटरनेशनल मैच के लिए, टूर्नामेंट के लिए, मैं हर कुछ ट्राई कर चुका हूँ, लेकिन हर जगह अभी इंडियंस को बैन कर रखा है। इंटरनेशनल प्लेयर्स अभी इंडिया वालों के साथ में खेलने को रेडी नहीं है मतलब। और शायद आपको रीज़न पता ही होगा, मैं इस चीज़ के बारे में ज़्यादा बात नहीं करना चाहता, मैं जस्ट आपको एक अपडेट दे रहा था क्योंकि Instagram पर मेरे पास बहुत सारे मैसेज आ रहे थे इसलिए। लेकिन कोई सीन नहीं है, जल्दी मामला ठंडा हो जाएगा तो अपन खेल सकते हैं।
और अब एक ही गुजारिश है, मेरे जिगर के छल्लों से एक कमेंट जरूर पेल के जाना ताकि मैं आपका नाम नोट कर लूँ मेरे दिल में, हाँ भाई वाले दिल में। तो मुलाकात करते हैं अपन वापस अगली वीडियो में।